ये कहानी है चिकतोर की खुब्सूरत रानी, पदमावती और उनकी खुब्सूरती के पीछे पागल सुल्तान अलाओ दिन्गेवजी की रानी पदमावती जीनको पदमिनी के नाम से भी जाना जाता है इनका नाम इतिहास के स्वर्ण्ने मक्षरों से लिखा गया है रानी पद्मावती के पता सिंगल प्रांथ के राजा थे, जो आज के समय में शुलंका में पड़ता है उनका नाम गंधर्बेसेन था और माता का नाम चंपावती था रानी पद्मावती बाल्यकाल से ही अत्यंत खुपसूरत और मन्मोहक थी महराज गंधर्व सेन में अपनी पुत्री के विवाह के लिए स्वेमवर रचाया था जिसमें भाग रेने के लिए भारत के अलग-अलग राज्यो से बड़े-बड़े राजा महराजा आये हुए थे उसी स्वेमवर में मौझूद थे चित्तोर के राजा राजा रवल रतन सिंग राणी पद्मावती का विबा स्वेंबर विजेता चिक्तोड के राजा रवल रतन सिंग के साथ बड़े ही धूमधांग से हुआ राजा रतन सिंग एक बहादूर और शाहशी योद्धा थे वह एक प्रियपती होने के साथ ही एक बहतर शाशक भी थे वे चित तोड के राज्यो को बड़े कुछल तरीके से चला रहे थे उनके सासन में वहां की प्रजा हर तरीके से सुखी थी राजा रतन सिंग को कला में भी काफी रूची थी उनके दरबार में एक काफी बुधिमान लोग थे उनमें से एक प्रसिद संगितकार राजवचेतन भी मौजूद थे जो रतन सिंग के काफी प्रिय थे जादा तर लोगों को इस बात की जानकारी नहीं थी कि राजवचेतन एक जादुगर भी था वे अपने इस कला का उप्योग शत्रुओ को चक्मा या अचमभित करने के लिए अपात कालिन समय में इस्तिमाल करता था एक दिन राजवचेतन काला जादु करते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया जब राजवचेतन काला जादु करता है तो राजवचेतन गुप्त रूप से काला जादु करता है तो राजा ने उसे राज्य से अपमानित करके निकाल दिया इसके बाद रागप चेतन ने दिल्ली की तरफ जाने की ठानी और वहाँ जाकर वे दिल्ली के पास एक घने जंगल में छुपे रहे जहां सुल्तान अक्सर शिकार के लिए आया करते थे एक दिन सुल्तान शिकार करने जंगल पहुचे ही थे तभी रागप चेतन ने बासुडी बजाना शुरू कर दिया बासुडी की आवाज सुनकर सुल्तान ने बासुडी बजाने वाले को ढूनने का आदेश दिया और तब रागप चेतन स्वैम उनके सामने आये तभी सुल्तान ने उनसे अपने साथ दिल्ली के दरबार में आने का आदेश दिया और दिल्ली जाकर रागप चेतन ने चित्तोड राजे की सैनी शक्ति चित्तोर गड़ की सुरक्षा, वहाँ की संपती और वहाँ की समराजे से जुड़ा एक एक राज खोल दिया यहाँ तक की रागप चेतन ने दिल्ली के सुल्तान को चित्तोर के राजा रवलरतन सींग की धर्म पत्नी रानी पद्विनी की खुबसूरती के बारे में भी बताया उनकी खुबसूरती के बारे में सुनने के बाद अलाओ दिन उन्हें मन ही मन चाहने लगे थे रागत चेतन की बाते सुनकर अलावदिन खिलजी ने कुछे गिनों में चिप्तौर राजी पर आक्रमन करने का मन बना लिया और अपनी एक विशाल सेना चिप्तौर के लिए रवाना कर दी चिप्तौर पहुचते ही अलावदिन के हाथ निराशा लगी क्योंकि उन्होंने पाया कि चिप्तौर को चारों तरफ से सुरक्षिप तरीके से सुरक्षा प्रदान की गई है लेकिन वो राणी पद्मिनी के सुन्दर्ता को देखने का और इंतिजार नहीं कर सकते थे इसलिए उन्होंने राजा रतन सिंग के लिए यह संदेश भेजा कि वो राणी पद्मिनी को बहन मानते हैं और उनसे मिलना चाहते हैं खिरजी के इस अजीब मांग को राजपुत मर्यादा के विरुध बताकर राजा रतन सिंग ने ठुकरा दिया लेकिन निराश रतन सिंग को अपने समराजी को अलाओ दिन के तिवर प्रकोप से बचाने का एक मौका दिखाए दिया रानी पद्मावती सुल्तान को अपने जलग दिखाने को तयार तो हो गई लेकिन केवल प्रतिबिम्भ में इसके लिए किले के एक उचे बुर्ज में अलाओ दिन खेल जी को खड़ा किया गया उसके सामने एक आइना लगा दिया गया वो बुर्ज के एक दम नीचे एक तलाब था जो बुर्ज में लगा आइने में साफ दिखाई देता था तलाब के किनारे रानी पद्मावती खड़ी हो गई रानी पद्मावती का प्रतिबिम तलाब के पानी में पड़ा और तलाब का प्रतिबिम उस आइने में दिखाई दिया और इस तरह पहली बार सुल्तान अलाओदिन खिलजी ने रानी पद्मावती के रूप को देखा पद्मावती के रूप के बारे में सुल्तान खिलजी ने जितना सुना था उसे कहीं जादा पाया पद्मावती को देखते ही अलाओ दिन ने उसे अपना बनाने की ठान लिए शर्त के अनुसार चित्तौर के महराजा ने अलाओ दिन खिलजी को आइने में राही पद्मावती का प्रतिवन दिखा लिया और फिर अलाओ दिन खिल जी को पूरे महमान नमाजी के साथ चित और किले के सातो दर्वाजे पार कराकर उनकी सेना के पास छोड़ने गए इसी अफसर का लाग उठाकर अलाओ दिन खिल जी ने राजा रतन सिंग को बंदी बना लिया और इसके बाद उसने संदेश भेजवाया कि महाराजा रतन सिंग को जिए देखनाने तो रानी पदमावती को तुरंत अलाओ दिन खिल जी के खिब्वत में किले के बाहर भेज़ दिया जाए राजा रतन सिंग को अलाओ दिन खिल जी के गिरफ्ट से सकुषल मुक्त कराने के लिए रानी पदमावती ने सोनगर के चोहान राजपूत जनरल गौरा और बादल के साथ मिलकर सुल्तान को उसके ही खेल में हराने की ठानी और कहा कि अगली सुभा रानी पदमावती को उन पर उनके दासियों के भेश में रड़ा के योध्धा मौजूद थे योध्धाव ने दिल्ली के सिना पर आक्रमन कर दिया और इसी चालापी से राजा रतन सिंग को अलाओ दिन के किरफ्ट से छुडा लिया गया और रतन सिंग को सुरक्षित रूप से महल पहुचा दिया कहा जाता है कि वासना और लालच इनसान की बुद्धी हर लेती है अलाओ दिनखेव जी के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ सुल्तान को जब खबर लगी कि उनके साथ छल हुआ है तो इस बात को सुनकर सुल्तान आग बबूला हो गए और उसने तुरंध ही चित्ता और पड़ा दर्वाजा खोल कर युद्ध के लिए तयार हो गए खिले का दर्वाजा खुलते ही अलाओ दिन और उसकी सेना ने आक्रमर कर दिया इस भीशन युद्ध में पराक्रम्य राजा रतन सिंग वीर्धती को प्राप्थ हो गए उनकी सेना भी हार गई और अलाओ दिन खिलजी म और अन्य राजपूत युद्धा की मारे जाने की खबर सुनकर रानी पद्मावती ने जोहर करने का निर्ने लिया जोहर एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें सारी महिलाएं अपने गुश्मन के साथ रहने की बजाए जबें को विशाल अगनी कुंड में नेच्छावर कर देती हैं जग अलाओ दिन खिल जी के अंदर प्रवेश करते हैं तो उनके हाथ लगती है सिर्क निराशा धुआ और राक कहा जाता है आज भी चिप्तोड की महिलाओ को और रानी पद्मावती के जोहर करने की बात को लोग आज भी गर्व से याद करते हैं कहते हैं राजपूत सर कटा सकते हैं लेकिन सरजुका सकते नहीं